खबर कौशाम्बी जन्पत के नगर 25 सराय अकिल से हैं बताते चले पानी सप्लाई के लिए लागू की लागत से दो पानी की टंकी बनाए गए तीन पंप हाउस बनाए गए जुसमें पानी टंकी पंप हाउस नंबर एक की मोटर कई महीनों से जली है संबंदित अरिकारी के ध्यान ना देने से कस्वे के लोगों को भारी परिशानी जेली पड़ रही है वही पर बरदाई बाजार इस्थित पंप नंबर दो की मोटर तीन दिनों से जल गई अब तो एक पंप के भरोसे पानी के लिए लोगों को भटकना पड़ रहा वही पर पंप नंबर दो के आसपास की रहने वाले लोगों का कहना है इस पंप से लगबग 200 लोगों का परिवार पानी भढ़ने के लिए आता पंप हाउस के आसपास गंदगी कामबा लगा रहे था जिससे गुजर कर लोग पानी भढ़ने को मजबूर वहीं से पानी की सप्लाई होने से कस्वे में बीमारी भी फैलने की आशंका लोगों ने इसके शिकायत जिम्मेदार अधिकारी उसे की लेकिन जिम्मेदार अधिकारी हमेशा तमाश देखते हैं जिससे कस्वे के लोगों में आक्रुश राप्त है कब से मोटर के कब से खराब है कल परसों से जली कल मतलब आप लोग पानी के कैसे बीवस्ता करती है अपर सरय यही चलता है तो पीते हैं और कहा बेवस्ता क्या नम है आक जिम्माइना देखा कर ने वालिया यही सराय के बुश्तर कर दो